हलो स्टुडेंट्स हम स्टार्ट करेंगे हमारा सेकेंड चेप्टर का पार्ट टू अफ्रेंड हो कैम फॉम स्काई तो फर्स्ट टू पेजेस हमने कर लिये थे यह हमारा थर्ड पेज है उस डग के बारे में बात की गई है कि वो एक जंगली बतक है वाइल याने जंगली इस डॉन मिन्स उसके पंग वास सॉफ्ट एंड वेलवटी बहुत ही कोमल और मकमली थे और उसकी जो चोंश थी वो ब्रोड याने बहुत चोड़ी थी जैसे एक शवल शवल का मतलब होता है चमच इस फिदर्ड ग्लिंटेड ब्लू, वाइट एंड ब्राउन उसके फिदर्ड याने उसके पंग ग्लिंटेड चमक रहे थे ब्लू, वाइट एंड ब्राउन नीले, सफेद और ब्राउन कलर की उस समय, at the moment वो दिख रहा था, exhausted मिन्स डरा हुआ मिनिस मदर ट्राइट मिनी के ममीने कोशिश की पिक हिम अप, उसे पिक करने की याने उसे उठाने की वैं शी सड़नली, ही निब्ड तभी अच्चानक उसने निब्ड किया याने चोच मारी हर हैंड उनके हाथ पे आउच, शी क्राइट उनके मुह से चीख निकली आउच ड्रॉइंग, हर हैंड बैग उन्होंने अपना हाथ पीछे खीच लिया यी फ्लटर्ड टू दग्राउड एक बार उसने अपने फ्लटर्ड पंको को फटफडाया लिविंग रूम के एक कोर्णे में जाके हर्डल याने दुबक के बैठ गया आल थ्रो दे इवनिंग, पूरी शाम मीनी और उसकी मम्मी ट्राइट टू मेक दड़क इटर कोशिश करती रही उस बतक को खाना खिलाने की दे पूट ब्रेट क्रम्स नट्स, फ्रूट्स in front of him दे उन्होंने रखे ब्रेट क्रम्स यानि ब्रेट का चूरा, नट यानि दाने, मुझफली के दाने फ्रूट्स, कुछ फ्रूट from him, in front of him in front of him यानि उसके सामने But he would not touch a thing लेकिन उसने किसी भी चीज को नहीं छुआ Mommy, give him some mashed rice and milk Mommy, दीजिये उसे कुछ mashed याने मसले हुए चावल और दूद Suggest Minnie, Minnie ने सुझाओ दिया Her mother mashed some cooked rice in a bowl उसकी मम्मी कुछ उबले हुए चावल Cooked rice याने बने हुए उबले हुए चावल मैश करके मसल के एक बाउल में कटोरे में लाई उसमें थोड़ा दूद डाला और sugar डाली And opening the birds big और bird की चोच को खोल कर Feed him उसे खिराया with an ink filler एक ink filler की सहायता से Ink filler याने जो pen में ink डालने का एक instrument होता है उसे कहते हैं ink filler As soon as he had some food in his stomach जैसे ही उसके stomach में उसके पेट में थोड़ा सा खाना गया The duck become visible तो जो बतक था वो visible मतलब की स्वस्त दिखाई देने लगा More alert और अब जादा alert हो गया वो सचेत हो गया His eyes brightened उसकी आखे चमकने लगी And he tired to open his wings और उसने कोशिश की अपने पंको को खोलने की But give it up After a few efforts लेकिन कुछ ही efforts याने कुछ ही प्रयासों के बाद उसने give it up कर दिया मतलब हार माननी यानि वो ओड नहीं पाया I know what his name is मैं जानती हूँ इसका नाम क्या है It is मित्र वह मित्र है Minnie said Minnie ने कहा Her mother smiled और उसकी मामी मुस्कुराई She'll We put मित्र to bed Minnie Her father asked her Minnie की पिता जी ने पूछा कि इसे मित्र का bed कहां पर लगाया जाए Minnie Papa I want him near me Papa मैं चाहती हूँ वो मेरे पास रहे He may need me in the night उसे मेरी रात में नीट पड़ेगी मिस जरुवत होगी Said Minnie Minnie ने कहा Finally they settled मित्र in a basket full of straw Besides Minnie's bed अन्तित्ह उन्होंने Settle किया याने घास से भरी basket में Besides Minnie's bed Minnie के bed के पाँ Contrary to her expectation याने उसके Minnie के expectation Minnie जैसा चाहती थी उससे contrary उसके ठीक विपरित मित्र did not whack मित्र उठा नहीं Minnie up in the night at all याने पूरी रात्र Minnie को उसने जगाया नहीं When she woke up early in the morning जब वह सुवे जल्दी उठी Minnie's first thought Minnie का सबसे पहला विचार था Was to look into the basket उस basket को देखने का By her beside जो उसके पास रखी थी To her horror She realized it was empty और उसने जब ये पाया कि वह खाली है तो वह horror मतलब डर गई मित्र मित्र shouted Minnie मित्र मित्र मिनी चिल्लाई Getting up on one elbow और उसने अपने one elbow याने एक कोनी के सहारे उठने की कोशिश की Then she saw him Looking brightly At her from the bathroom तब ही उसने पाया उसके उसे चमकते हुए bathroom के पास She burst out laughing और उसके चहरे पे laughing मतलब मुस्करहाट आ गई The bird could only hope alone पक्षी अपने आपको अकेला महसूस कर रहा था यानि उसने अपने आपको अकेला पाया Throw he tried तब उसने कोशिश की Valently to fly Valently यानि अपनी पूरी ताकत लगा दी भरस्तक कोशिश की To fly उडने की When Minnie crawled up to him जब Minnie उसके पास Crawl करके मतलब अपने हाथ पेरों को घसीट के उसके पास पहुची He flabbed his wing उसने अपने पंक फटफड़ाए And hopped away और दूर चला गया Minnie made a supreme effort and कौची Minnie ने बहुत कोशिश की और उसे पकड़ लिया Promptly he nipped her उसे चोच मरी Minnie what happened Cried her mother Minnie क्या हुआ उसकी मम्मी अलाम की तरह जोर से चिलाई entering the room room में आते हुए But when she saw the duck in her daughter's arm लेकिन जब उन्होंने डग को उनकी बेटी के हाथों में देखा हर अलाम turned to merriment उनका जो चिखना था वो खुशी में बदल गया I have bought breakfast of you for you and your friend मैं लाई हूँ breakfast तुम्हारे और तुम्हारे दोस्ट के लिए She announced उन्होंने घोशना की the doorbell rang when Minnie was cazoling मित्र to eat his breakfast doorbell याने दर्वाजे की घंटी बजी जब Minnie cazoling थी याने मश्गूल थी मित्र को उसका breakfast खिलाने में when Minnie's mother opened the door जब Minnie की मम्मी ने दर्वाजा खोला वह दर्वाजे पे बच्चों के समूप को जुन्ड को देखकर greeted हुई याने खुश हुई all dressed all dressed smartly in their school uniform सभी लोग अपनी school की uniform में smartly याने इच्छ से तयार थे auntie may we see the bird auntie क्या हम bird को देख सकते हैं they asked उन्होंने पूछा the children were thrilled to see मित्र बच्चे मित्र को देखके बहुती thrilled याने रोमांचित हुए मित्र being fed with an ink filler क्योंकि मित्र को ink filler से खाना खिला रहे थे they helped Minnie to hold him उन्होंने मिनी की मदद की उसे पकड़ने में याने him मतलब मित्र को पकड़ने में still तब तक while he was being fed जब तक उसने feed कराया ने उसने खाना खिलाया they had to leave soon to catch the school bus they याने वे मतलब बच्चे जल्द ही वहां से चले गए school bus पकड़ने के लिए we will be back in the afternoon हम लोग दौपेर में आएंगे हम लोग दौपेर में वापस आएंगे Minnie they said उन्होंने कहा Minnie also got ready to go to her school Minnie को भी तयार होना था अपने school जाने के लिए poor ducking बेचारा बतक how he must be missing his friend अब तक अपने friends को कितना miss कर रहा होगा sad bunty bunty ने कहा one of the children उन बहुत सारे बच्चों में से एक बच्चे bunty ने कहा in the evening watching the duck शाम के समय जब वो बतक को देखने आए it is all the more hard ये बहुत ही जादा कठीन होगा for him उसके लिए now to make a new friend अब नए दोस्त बनाना क्योंकि जो उसके दोस्त थे वो चले गए उड़ गए और उसे नए दोस्त बनाना मुश्किल पड़ेगा because he is lamb क्योंकि अब वो लंगड़ा है याने उड़ नहीं पा रहा said अंजू अंजू ने ऐसा कहा end realizing too late और बहुत देर बाद उसे महसूस हुआ realize हुआ what she had said उसने क्या कह दिया quickly covered her mouth इसने अपना मुँ बन कर लिया we will make him strong हम उसे strong बनाएंगे ताकत पर बनाएंगे said Minnie Minnie ने कहा after this incident इस घटना के बाद the neighborhood children याने उस शाम के बाद जो पडोस के बच्चे थे become very friendly with Minnie Minnie के बहुत अच्छे दोस्त बन गए the children had at last realized the angoist Minnie बच्चों को at last याने अंततह महसूस हुआ Minnie की व्यथा याने Minnie का जो दुख था वो महसूस हुआ must have gone through because they did not play with her और क्योंकि वो उसके साथ खेलते नहीं थे तो उसकी जो उसका जो याने उनके साथ ना खेलने का जो दुख था Minnie को वो अंततह बच्चों को पता चला The next day अंजू bought a fat book with her अगले दिन अंजू एक मोटी सी बुक लाई उसके साथ See, you can read all about ducks in this देखो इसमें तुम डग के बारे में सब कुछ जान सकते हो मित्र is called a shawlar मित्र का नाम है shawlar इसे shawlar कहा जाता है The children crowded around her excitedly बच्चों ने आसपास उसे घेर लिया बहुत ही excitement के साथ excitedly मतलब excitement के साथ उच्चुकता के साथ And read all about the habit of shawlar और उसमें पढ़ने लगे सब कुछ उसकी habit उसकी आदते shawlar के बारे में मित्र must have flown hundred of miles No? Said little priya छोटी सी priya बोली कि मित्र कई सो मिलों तक उर सकता है ना Not hundred, thousands, correct Bunty Bunty ने उसे correct किया Hundred नहीं, thousands याने हजारों मिल He will fly back thousand of miles To his home again उसे हजारों मिल उड़ना होगा Back याने वापस Home again वापस अपने घर जाने के लिए Finally, the day of departure for their avian friend arrived अंतर तह वो दिन departure का याने विदाई का वो दिन आ गया जब उनके avian friend याने अजनभी दोस्त को अराइवड वापस जाना था Minnie's father took all children Minnie के पिताजी ने सभी बच्चों को साथ लिया And the duck or duck को to a nearby leg याने Minnie के पिताजी सभी बच्चों को और उस बच्च को पास के ही ताला पर leg means ताला पर ले के गए The children lifted मित्र from Minnie's leg बच्चों ने मित्र को लिया Minnie की गोच से Gently released him into the leg और बहुत ही नाजुक और बहुत ही gently बहुत ही कोमलता से उससे छोड़ दिया लेक में याने उस तालाप में He started swimming मित्र ने शुरू कर दी swimming shoveling the water with his beak Swimming करना याने तेरना shoveling करना याने अपनी चोच को पानी में मारना उसकी shoveling the water with his beak मतलब अपनी चोच को पानी में मारना The children stood there for a long time watching बच्चे वहां लंबे समय तक खड़े रहे और देखते रहे ये आपके last question का answer भी है The next day अगले दीन Minnie went into the balcony Minnie वापस अपनी बालकनी में गई To watch the children play बच्चो को खिलते हुए देखने There was no one in the park लिकिन वहापे कोई भी नहीं था पार्क में Suddenly the doorbell rang अचानक दरवाजी घंटी बजी And intrigued all the children और बच्चो का जुन्ड वहां आ गया Auntie Auntie Please send Minnie To the park to play Auntie please Minnie को पार्क में खिलने भेजी with us हमारे साथ They said उन्हों ने कहा We will bring her back safely In her wheelchair ऐसा कहे कि वो उसे अपने साथ सुरक्षित wheelchair पर ले गए With the help of willing little hands और अपने छोटे छोटे हातों से उसे नीचे उतारा Minnie was taken down the stair to the park और Minnie stairs से नीचे पार्क में पहुच गई यानि सीडियों से नीचे पार्क में पहुच गई बच्चो की मदद Minnie never had reason to feel lonely again Minnie को कभी भी मौका नहीं मिला, कारण नहीं मिला अकेले यानि Minnie को कभी भी अकेला पन महसूस नहीं हुआ फिर से तो यह है आपका first question what was Minnie doing in the balcony Minnie balcony में क्या doing कर रही थी Minnie balcony में क्या कर रही थी Minnie was watching यानि यह जब हमने चप्टर पढ़ा तब की बात है Minnie was watching Minnie देख रही थी the children बच्चो को playing खेलते हुए in the park, पार्क में outside यानि बाहर पार्क में Minnie बच्चो को खिलता हुआ देख रही थी next question है अगर आपने इसका चप्टर 6 से ही समझा है तो question answer बहुत ही easy है chapter में से ही answer लिए गए है next question है what disability did Minnie have क्या disability क्या अयोग्यता थी Minnie को यानि Minnie के पास क्या अयोग्यता थी Minnie was a spastic girl Minnie एक spastic girl थी यानि अपंग लड़की थी and had no control और कोई भी नियंतरन नहीं था and had no control over her hand and legs from birth और उसका control नहीं था पूरी तरह से उसके हातों और पैरों पर जन्म से means Minnie एक अपंग लड़की थी और जन्म से ही उसके हात और पैरों पर उसका कोई control नहीं था Why did the neighborhood children not become friendly with Minnie? क्यूं neighborhood children याने पडोस के बच्चे not become friendly दोस्ती नहीं कर पाए थे with Minnie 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 के साथ The neighborhood children did not become friendly with Minnie पडोस के बच्चे दोस्ती नहीं कर पाए थे Minnie के साथ because क्यूंकि they were busy वो व्यस्त थे with their own games उनके खुद के ही खेलों में and school और school के कामों में याने पडोस के बच्चे अपनी school और games में इतने विजी थे कि वो Minnie से कभी दोस्ती नहीं कर पाए Question 4 What had happened to the bird? पक्षी के साथ क्या हुआ था? याने पक्षी को क्या हुआ था? In an frantic effort In an frantic effort याने एक जोरदार प्रयास To rejoin his meds उसके दोस्तों से मिलने का याने जब वो एक जोरदार प्रयास कर रहा था अपने दोस्तों से मिलने का He had hurt himself on his wing उसने hurt याने चोरद पहुचा ली himself अपने आपको उसके पंखों से How was the bird feed? पक्षी को कैसे खिलाया गया? Feed याने खाना खिलाना How याने कैसे? पक्षी को कैसे खिलाया गया था? The bird was feed with an ink filler पक्षी को खिलाया गया था ink filler से After opening his beak उसकी बिक याने उसकी चोच खिलने के बाद याने पक्षी को उसकी चोच खिलने के बाद ink filler से खाना खिलाया गया था Why did the neighborhood children come to Minnie's house? क्यूंपडोस के बच्चे आये थे Minnie's घर The neighborhood children come to Minnie's house पडोस के बच्चे आये थे Minnie's घर पे To see the bird To see the bird याने उस पक्षी को देखने के लिए जो एक बतक था Describe the duck's farewell ये most important question है अधिकतर exam में final exam में भी आता ही है Describe the duck's farewell Duck farewell याने duck की विदाई का वनन कीजिए याने last time जब duck को छोडने गये थे तो उसका वनन कीजिए कि क्या हुआ था Minnie's father took all the children Minnie के पिताजी ने सभी बच्चों को लिया साथ में and the duck to a nearby leg और duck को वो लेके गए पास के तालाब में The children lifted मित्र बच्चों ने मित्र को लिया from Minnie's lap Minnie की गोध से and gently released और आसानी से छोड़ दिया याने बहुत ही नाज़ुक तरीके से कोमलता से उसे छोड़ा release किया into the leg तालाब के पानी में याने तालाब में छोड़ा He started swimming and shoveling the water with his beak उसने याने मित्र ने शुरू कर दिया swimming करना तेरना और shoveling करना याने पानी में चोच मारना with his beak याने पानी में चोच की साहता से shoveling करना वो चोच की साहता से आगे तेरते हैं वो उन्होंने करना शुरू किया वो मित्र ने करना शुरू किया the children stood there for a long time watching बचे महां खड़े होकर लंबे समय तक उसे देखते रहे तो यहां complete हुआ आपका chapter number second और उसके question answer हम मिलते हैं next vlog में आपका chapter number three लेकर so goodbye friends and have a nice day I hope आप सब समझ में आया होगा और अगर कुछ समझ ना आया हो तो comment box में comment ज़रूर कीजीगा